मॉलिक्यूल कायरल है, और कायरल क्या होता है इसकी कहानी आगे आएगी। लेकिन यदि वो कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव है तो उसके तीन कारण हो सकते हैं। समझ मारना, compound is, compound is optically inactive, इसमें क्या लिखें, compound is optically inactive, compound is optically inactive due to three reason. Compound is optically inactive, optically inactive, compound is optically inactive, compound is optically inactive due to three reason, due to three reasons. Compound is optically inactive due to three reasons. पहला राजा देखो, पहला रीजन है, पहला है कंपाउंड optical isomerism ही शो नहीं कर रहा है। पहला रीजन है मेरे भाई, compound does not give optical isomerism, does not give optical isomerism, compound does not give optical isomerism. पहला रीजन ये है, compound does not give optical isomerism. मतलब आप समझ रहे हो मॉलिक्यूल कैसा है राजा, ए कायरल मॉलिक्यूल है। Compound does not give optical isomerism, इसका मतलब क्या है, कंपाउंड ए कायरल मॉलिक्यूल। ऐसा कंपाउंड मेरे भाई ए कायरल मॉलिक्यूल कहलाता है। ऐसा हमेशा केमिस्ट्री में मॉलिक्यूल कहलाता है, वो कहलाता है ए कायरल मॉलिक्यूल। समझ मारना, केमिस्ट्री में ऐसे मॉलिक्यूल को ए कायरल मतलब आप लोग समझ रहे हो निकृष्ट टाइप का मॉलिक्यूल है जिसके ऊपर लाइट मार रहे हो आप लोग पूरी रात, उसने कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया, बस आपके सामने ऐसे खड़ा है। वो कंपाउंड ए कायरल मॉलिक्यूल है, उसका कोई मतलब नहीं, वो देखता रहेगा, सब कोई रेस्पॉन्स नहीं देगा। समझ मारना, उसका कोई मतलब ही नहीं है। दूसरा एक कंपाउंड और हो सकता है दोस्तों, दूसरा है, दूसरा कंपाउंड बताइए, समझिए, compound give optical isomerism, compound give optical isomerism, compound give optical isomerism but optically inactive, but optically inactive, optical isomerism but optically inactive. तो हमारे compound give optical isomerism but optically inactive, ऐसे को हम लोग कहते हैं राजो मीजो कंपाउंड।
Meso compound. मीजो क्या होते हैं राजू? मीजो का मतलब है एक बहुत ही टपोरी टाइप का मॉलिक्यूल है, समझ मारना, टपोरी टाइप का कंपाउंड है राजाओ, जो काफी दिन से लाइट का इंतजार कर रहा है, काफी दिन से बैठा है भाई साहब, और ऐसे कि उसे तो देखे हुए बहुत दिन हो गए हैं, समझ मारना, उस टाइप का होता है ना, आशिक टाइप का राजो, ठीक है, उस टाइप का आशिक टाइप का, और समझ मारना, और कह रहा है उसको तो देखे दिन बहुत दिन हो गए और काफी दिन से इंतजार कर रहा है, समझ मारना, इंतजार कर रहा है राजो। टपोरी टाइप का है, कान में बाली है, गले में रेड कलर का रुमाल है, और बैठा बैठा तिल्ले से जाड़ को खुजराता रहता है, ऐसे जाड़ को खुजराता रहता है, समझ मारना, ऐसे बैठा बैठा जाड़ को खुजरा रहा है जो तिल्ले से, उस टाइप का है, काफी दिन से इंतजार कर रहा है, समझ मारा। और जब आप लोग देखेंगे उसको काफी दिन से इंतजार कर रहा है, और ऐसे जैसे लाइट आई राजो, उनको पहले देखते ही आंखों में चमक आ गई, काफी दिन से कह रहा है कहां, इतने दिन कहां गई थी। और जैसे ही राजो कुछ टाइम तो वो लाइट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा के लाएगा, फिर कहता है अभी मत जाना, कुछ टाइम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा के लाएगा, और लास्ट में उसी प्लेन में रख देगा जिस प्लेन से वो लाइट आ रही थी। समझ मारना, कुछ टाइम तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, कुछ टाइम मेरे भाई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, लास्ट में उसी प्लेन में रख देगा जिस प्लेन से वो लाइट आ रही थी। ऐसे कंपाउंड को मीजो कहते हैं। मेरे को बताओ, नेट रोटेशन तो जीरो हो गया, लेकिन मेरे भाई क्या कंपाउंड के साथ हाई हेलो हुआ? बोलो हाँ ना। अथारो जादव नमस्ते, समझ मारना, क्या कंपाउंड के साथ हाई हेलो हुआ? कंपाउंड के साथ तो हाई हेलो हुआ है ना, आप समझ रहे हो मेरे भाई, कंपाउंड के साथ हाई हेलो हुआ, लेकिन नेट रोटेशन क्या हो गया है? जीरो। तो ऐसा कंपाउंड क्या कहलाता है? Meso compound. ऐसे कंपाउंड को हम लोग मीजो कंपाउंड कहते हैं। ऐसा केमिस्ट्री में कंपाउंड मीजो कंपाउंड कहलाता है। नेक्स्ट में देखिए राजो, तीसरा है, एक ही हो सकता है। मान लो दुनिया का एक कंपाउंड ऐसा है राजो जो 100% ऑप्टिकली एक्टिव है। मान लो आपके सामने एक बोतल है, आपके सामने मेरे भाई एक बोतल है जिसमें 100% ऑप्टिकली एक्टिव है, ये बोतल है जिसमें 100% ऑप्टिकली एक्टिव है, डेक्स्ट्रो है जिसके अंदर, इस बोतल में डेक्स्ट्रो है। मैंने राजू एक दूसरी बोतल ली है जिसके अंदर राजू 100% समझ मार लीवो है, ये बोतल में लीवो है, इसमें आपका डेक्स्ट्रो है, इसमें आपका लीवो है, एक बोतल में डेक्स्ट्रो है। बताओ जिसके ऊपर डेक्स्ट्रो स्मॉल डी लिख रखा है इसका मतलब क्या हुआ? वो कंपाउंड 100% ऑप्टिकली एक्टिव है। इस कंपाउंड, इस बोतल के आगे स्मॉल एल लिख रखा है, आपकी आंखों में चमक आ गई, ये भी 100% ऑप्टिकली एक्टिव है। मैंने क्या किया मेरे भाई, एक बड़ी बोतल ले ली, समझ मारना, एक बड़ी बोतल ली, ये वाली, समझ मार, ये एक बड़ी बोतल ले ली है।
समझ मार ये, और इस बड़ी बोतल में इस डेक्स्ट्रो को मिला दिया है और मेरे भाई इसमें लीवो को भी मिला दिया है, समझ मार ये है डेक्स्ट्रो लीवो दोनों हो। तो मुझे बताइए इसमें डेक्स्ट्रो है लीवो है या दोनों है, तो इसमें नेट रोटेशन क्या हो जाएगा, जीरो। समझ मारना, इसमें नेट रोटेशन क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है ना। ये डेक्स्ट्रो है, ये तो हमारा डेक्स्ट्रो है और ये हमारा लीवो है, और इसमें नेट रोटेशन क्या हो जाएगा, डेक्स्ट्रो। समझ मार, नेट रोटेशन जीरो हो जाएगा, नेट रोटेशन जीरो। समझ मारना, एक तो डेक्स्ट्रो एक लीवो, तो नेट रोटेशन। ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं राजो बताओ, ये अकेला हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली, ये हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली एक्टिव, लेकिन इसका जो मिक्सर है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। ऐसे मिक्सर को क्या कहते हैं हम लोग, रेसेमिक मिक्सर। क्या कहते हैं, रेसेमिक मिक्सर। ऐसे को हम लोग रेसेमिक मिक्सर कहते हैं राजाओ। तो आप लोगों को तीसरी कंडीशन बता रहा हूं। तीसरी कंडीशन ये हो सकती है कि उसके अंदर, तीसरे के अंदर ये कंपाउंड हो, समझ ना, compound, compound may be equimolar, equimolar compound may be equal molar mixture of small d and small l isomers, small d and small l isomers. तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, small d and small l isomers. इसे हम लोग क्या कहेंगे राजू, compound में be equimolar mixture of small d and small l isomers. इसे हम लोग कहेंगे दोस्तों रासेमिक मिक्सचर। ये केमिस्ट्री में कहलाएगा रेसेमिक मिक्सचर। सही मारना, इसको हम केमिस्ट्री में रेसेमिक मिक्सचर कहेंगे। कंपाउंड, आपको दुनिया में कोई पूछे कि दुनिया का कोई कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव है, तो आपको कहना है उसके तीन कारण हो सकते हैं। आपको कोई पूछ ले कोई कंपाउंड ऑप्टिकली, मान लो लाइट मारी हंड्रेड परसेंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली एक्टिव है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हंड्रेड परसेंट ऑप्टिकली एक्टिव है। समझ मारना। अब मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि आप लोगों ने जैसे ही लाइट मारी और लाइट मारी तो राजू ऑप्टिकली इनएक्टिव था। इनएक्टिव कोई है तो उसके तीन कारण हैं। पहला तो मॉलिक्यूल ही निकृष्ट है, उसको कोई मतलब नहीं है राजू, वो पड़ा है बस, एक कायरल है, समझ मारा, एक कायरल। दूसरा राजू वो कंपाउंड वो है जो कान में बाली और गले में रुमाल पहनकर बैठा है, काफी दिन से लाइट का इंतजार कर रहा है, कब आएगी वो, कब आएगी मेरे सपनों की रानी, कब आएगी तू, समझ मार, उस टाइप का है, समझ मार ये है। तो आप लोगों को पता है उस टाइप का मॉलिक्यूल है, तो उसमें आप लोग क्या कहेंगे राजा, वो है, समझ मार ये, तो उसी को हम लोग कह रहे हैं, समझ मार ये। तो एक वो दो टाइप का कंपाउंड है। तीसरा राजा वो है, और दूसरे में क्या होगा, आपको पूछेगा optical isomerism दे रहा है क्या, बिल्कुल optical isomerism दे रहा है, हंड्रेड परसेंट वो कंपाउंड optical isomerism दे रहा है, बट ऑप्टिकली इनएक्टिव है, समझ माना। और तीसरा मॉलिक्यूल क्या है राजा, तीसरा हो सकता है रेसमिक मिक्सचर है।